It's that time of the year again जब पूरी दुनिया के नजरे एक ही शक्स पे होगी और वो है Tim Cook जी हाँ, Apple के नए iPhones जल्द ही लाँच होने वाले हैं और साथ ही कुछ और भी Apple के प्रोड़क्स उस इवेंट में लाँच होंगे जो तारीक तेक ही गई है वो है 12 सितंबर सुभा 10 बजे US Time तो जानते हैं इस वीडियो में कि कैसे होगा Apple का नया iPhone और बागी क्या iPhone Versions Plus और क्या-क्या Apple उस इवेंट में लाँच करेगी आप देख रहे हैं टेक तक, मैं हूँ शुती शर्मा आपल का जो यह नया फोन है वो 12 सितंबर को लाँच हो जाएगा और इसका नाम ऐसा माना जा रहा है कि iPhone 8 होगा और विपोर्स की माने तो iPhone 7S और 7S Plus भी इस फोन के साथ लाँच होने वाला है iPhone 8 के ही बात करें तो यह तीन वेरियन्स में आएगा ऐसा बोल रहे है 64GB, 256GB और 512GB जी हां 512GB वेरियन्ट भी iPhone 8 में निकाला जाएगा और जो कलर होए उसकी बात करें तो कलर गोल्ड रश कलर है और यूजली तो यह कॉपर कलर है पर इसको ब्लश कोल्ड के नाम से Apple प्रमूट करेगा यह नया कालर होगा जो iPhone 8 में आपको देखने को मिलेगा यह इवन इसले भी स्पेशल है क्योंकि अब Apple as a company को 10 साल पूरे हो जाएंगे तो यह iPhone 8 है इसको हम Limited Edition, Limited Anniversary Edition भी मान सकते हैं और हो सकता है कि Apple इसे iPhone 8 को Anniversary Edition के नाम से भी लांच करें iPhone 7S और 7 Plus की बात करें तो उसमें जादा changes नहीं होएंगे वो usual iPhones की तरह ही होँगे बस उसमें Touch ID टेक्नोलोजी दी जाएगी, OLED डिस्प्ले दिया जाएगा और अभी तक के 256GB स्टोरेज इसमें दी जाएगी 512 ऐसा माना जा रहा है कि इसमें storage नहीं होगी वो सरफ iPhone 8 के लिए रखी गई So Apple का ये event 12 सितंबर को होना है और 12 सितंबर को ही Apple ले सारे iPhones लांच करेगा और ऐसा माना जा रहा है कि Apple ने इस बार काफी अच्छी तयारी करी है और सारे iPhones manufacturing के लिए ready हैं और 22 सितंबर तक ये सारी shipments सभी countries में पहुँच जाएगी और 22 सितंबर से ही iPhone के सभी phone जो latest launch होंगे 22 सितंबर से सभी countries में available भी होंगे अब बात करें Samsung की तो Samsung ने हाल ही में Galaxy Note 8 को भी launch किया है तो लोग अभी रुके हुए हैं Samsung Galaxy Note 8 नहीं खरीद रहे हैं क्योंकि वो देखना चाहते हैं कि कुछ ही दिनों बाद जो Apple के नए फोन launch होंगे वो क्या features देते हैं, क्या specs होंगे ताकि वो compare करके फिर या तो iPhone के नए फोन खरीदेंगे या फिर Samsung Galaxy Note 8 को खरीदेंगे ऐसा माना जा रहा है कि iPhone 8 का जो design है वो metal और glass से inspired होगा built quality काफी अच्छी होगी और क्यूंकि अब dual camera का सिल्सला Apple ने भी शुरू कर दिया है तो आने वाले models में भी dual camera जरूर रहेगा iPhone 8 में बोल रहे हैं कि touch technology होगी 3D facial recognition भी होगा उसमें और साथ ही साथ wireless charging की भी बात की जा रही है और fingerprint sensor जो की front panel में on screen होगा अब ये कैसा होगा वो देखने वाली बात होगी Reports की माने तो बोल रहे हैं कि iPhone का design जो है bezel-less भी हो सकता है जी हाँ, there'll be no bezels on the screen of the iPhone You'll get a good 18 is to 9 aspect ratio which is usually now coming in all the cell phones तो देखते हैं, Reports का तो अब ये ही कहना है तो सिल्सरा iPhone 8, 7S और 7S Plus तक ही नहीं रुकता है माना जा रहा है कि Apple इसी event में अपना नया Apple 4K TV लाँच करेगा Apple की watch C लाँच करेगा और साथ ही साथ कुछ Apple के software भी लाँच करेगा Software बोले तो हो सकता है iOS 11 रोल आउट कर दे Apple और जो नए devices होंगे उसमें पहले से ही ये operating system मौजूद होगा और watch की ही बात करें तो obviously dust and water resistant होगी ये जबूद watch और एक नए चीज़ जो यहां आ रही है सामने वो ये कि Apple की watch होगी वो दो वर्जिन में होगी एक होगा वर्जिन वाइफाई और एक होगा वाइफाई प्लस LTE which simply means कि आप Apple की watch 3 से phone calls भी कर पाएंगे आप phone dial करेंगे और उसी पे बात भी कर पाएंगे पर ये अभी reports ही है आगे क्या होगा वो तो हमें अब 12 सितंबर को ही पता चलेगा A little more specs about the Apple watch 3 वो ये सामने कि उसकी longer battery life होगी और उसमें sensors दिये जाएंगे जो कि आपकी blood में जो sugar levels है वो Apple की watch measure कर पाएंगे ये medical aspect भी अब Apple include करने वाला है अपनी watch 3 में पर ये कितना सच होता है ये तो अब हमें आने वाला वक्त ही बताएगा ये थी अटकले जो लगाई जा रही है iPhone 8 के बारे में iPhone 7S, 7S Plus, Apple watch 3, Apple TV and lots more जो की event 12 सितंबर को होना है तो आप इस space को देखते रहेगा जैसे ही Tim को कुनाउंस करेंगे हम आपके लिए लेके आएंगे updates exclusively और extensively बताएंगे आपको की Apple के event में क्या-क्या launch हुआ और वो प्रोडक्स कैसे आगे जलके फेर करेंगे अगर आपको इस वीडियो पसंद आया आप इसे like करें, share करें और हमारे चैनल टेक तक को जरूर सब्सक्राइब करें